हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम chapter 12 ratio and proportion exercise 12.2 से क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन देखिए, determine if the following are in proportion. तो देखिए इस क्वेश्चन में हमें नंबर्स दिए गए, हमें पता करना है कि क्या ये प्रोपोर्शन में है। हमें कैसे पता चलेगा ये प्रोपोर्शन में है? अगर फर्स्ट और सेकंड नंबर का रेशो थर्ड और फोर्थ नंबर के रेशो के इक्वल आ जाता है तो ये नंबर्स प्रोपोर्शन में होंगे। तो सबसे पहले हम फर्स्ट और सेकंड नंबर का रेशो निकालेंगे। फर्स्ट और सेकंड नंबर कौन से है? फिफ्टीन और फोर्टी फाइव। तो पहले इन दोनों का रेशो निकालेंगे। तो देखिए ratio of fifteen to forty five, fifteen का फोर्टी फाइव से रेशो कितना आएगा? देखिए फिफ्टीन रेशो फोर्टी फाइव। अब इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? फिफ्टीन अपॉन फोर्टी फाइव। देखिए दोनों फिफ्टीन से डिवाइड हो रहे हैं, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव। तो क्या आया? वन अपॉन थ्री। अब वन अपॉन थ्री को दोबारा से रेशो में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? वन रेशो थ्री। तो ratio fifteen to forty five is equal to one ratio three. अब ratio of forty to one hundred twenty. अब थर्ड और फोर्थ नंबर का रेशो निकालना है। तो देखिए फोर्टी और वन हंड्रेड ट्वेंटी का रेशो निकालना है तो फोर्टी रेशो वन हंड्रेड ट्वेंटी। अब इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? फोर्टी अपॉन में वन हंड्रेड ट्वेंटी। देखिए वन ज़ीरो से वन ज़ीरो कैंसिल होगी, फोर और ट्वेल्व दोनों फोर से डिवाइड हो रहे हैं, फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। क्या आया? One upon three. One upon three को रेशो में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? वन रेशो थ्री। तो ratio forty to one hundred twenty is equal to one ratio three. तो अब देखिए फिफ्टीन और फोर्टी फाइव का रेशो क्या आया? वन रेशो थ्री। और फोर्टी और वन हंड्रेड ट्वेंटी का भी रेशो क्या है? वन रेशो थ्री। तो देखिए दोनों के रेशोज जो हैं इक्वल आ रहे हैं, तो यानी ये नंबर्स जो है वो प्रोपोर्शन में हैं। तो देखिए because fifteen ratio forty five is equal to forty ratio one hundred twenty, क्योंकि फिफ्टीन और फोर्टी फाइव का रेशो इक्वल है फोर्टी और वन हंड्रेड ट्वेंटी के रेशो के, इसीलिए fifteen, forty five, forty, one hundred twenty are in proportion. तो ये सब जो है प्रोपोर्शन में है। बी पार्ट देखिए, अब नंबर्स दिए गए हैं thirty three, one hundred twenty one, nine और नाइन्टी सिक्स। अब देखना है कि क्या ये प्रोपोर्शन में है। तो सबसे पहले फर्स्ट और सेकंड नंबर का रेशो फाइंड करेंगे, फिर थर्ड और फोर्थ नंबर का रेशो फाइंड करेंगे। तो फर्स्ट और सेकंड नंबर कौन से हैं? थर्टी थ्री और वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। तो ratio of thirty three to one hundred twenty one, thirty three का वन हंड्रेड ट्वेंटी वन से रेशो कितना आएगा? देखिए thirty three ratio one hundred twenty one. अब इसे फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? थर्टी थ्री अपॉन में वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। देखिए दोनों इलेवन से डिवाइड हो रहे हैं, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, इलेवन वन ज़ा इलेवन, इलेवन वन ज़ा इलेवन। अब देखिए थ्री और इलेवन ये दोनों जो आगे वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं होते हैं, तो क्या आया? थ्री अपॉन इलेवन। अब इसे फ्रैक्शन की फॉर्म में, सॉरी रेशो की फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? Three ratio eleven.
तो ratio of thirty three to one hundred twenty one is equal to three ratio eleven. अब थर्ड और फोर्थ नंबर यानी नाइन और नाइन्टी सिक्स का रेशो निकालना है तो ratio of nine to ninety six. तो देखिए इन दोनों का रेशो क्या आएगा, नाइन रेशो नाइन्टी सिक्स। अब इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे, नाइन अपॉन नाइन्टी सिक्स। देखिए दोनों थ्री से डिवाइड हो रहे हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स। अब देखिए आगे थ्री और थर्टी थ्री ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं होते, तो क्या है थ्री अपॉन थर्टी टू। अब इसे रेशो के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे, थ्री रेशो थर्टी टू। तो देखिए ratio of nine to ninety six is equal to three ratio thirty two. तो देखिए थर्टी थ्री और वन हंड्रेड ट्वेंटी वन का रेशो तो थ्री रेशो इलेवन आया है और नाइन और नाइन्टी सिक्स का ratio three ratio thirty two आया। तो देखिए दोनों के रेशो इक्वल नहीं आ रहे हैं, तो यानी ये नंबर्स प्रोपोर्शन में नहीं है। So because thirty three ratio one hundred twenty one is not equal to nine ratio ninety six, क्योंकि थर्टी थ्री और वन हंड्रेड ट्वेंटी वन का रेशो इक्वल नहीं है नाइन और नाइन्टी सिक्स के रेशो के, इसीलिए यानी therefore thirty three one hundred twenty one nine and ninety six are not in proportion, तो ये प्रोपोर्शन में नहीं है। सी पार्ट देखिए नंबर्स दिए गए हैं twenty four, twenty eight, thirty six और फोर्टी एट। अब देखना है कि क्या ये नंबर्स प्रोपोर्शन में है, तो सबसे पहले फर्स्ट और सेकंड नंबर का रेशो फाइंड करेंगे, फिर थर्ड और फोर्थ नंबर का रेशो फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले फर्स्ट और सेकंड नंबर का रेशो फाइंड करेंगे, तो ratio of twenty four to twenty eight, twenty four का ट्वेंटी एट से रेशो कितना आएगा, देखिए ट्वेंटी फोर रेशो ट्वेंटी एट। अब इसे फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे, ट्वेंटी फोर अपॉन में ट्वेंटी एट। अब देखिए दोनों फोर से डिवाइड हो रहे हैं, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, क्या आया सिक्स अपॉन सेवन। अब इसे रेशो की फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे, six ratio seven. So ratio of twenty four to twenty eight is equal to six ratio seven. अब ratio of thirty six to forty eight, अब थर्ड और फोर्थ नंबर का रेशो फाइंड कर रहे हैं, तो देखिए थर्टी सिक्स का फोर्टी एट से रेशो कितना आएगा, थर्टी सिक्स रेशो फोर्टी एट। अब इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख लीजिए तो थर्टी सिक्स अपॉन में क्या आएगा, फोर्टी एट। अब देखिए ये दोनों किससे डिवाइड हो रहे हैं, ये दोनों डिवाइड हो रहे हैं ट्वेल्व से, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट, तो क्या आया थ्री अपॉन फोर। अब इसे रेशो के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे, three ratio four. So ratio of thirty six to forty eight is equal to three ratio four. तो देखिए ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी एट का रेशो सिक्स रेशो सेवन आया है और थर्टी सिक्स और फोर्टी एट का रेशो थ्री रेशो फोर आया है। तो देखिए इन दोनों के रेशोज जो हैं इक्वल नहीं आ रहे हैं, तो यानी ये नंबर्स जो है प्रोपोर्शन में नहीं है। तो because twenty four ratio twenty eight is not equal to thirty six ratio forty eight, क्योंकि इन दोनों का रेशो इक्वल नहीं है इन दोनों के रेशो के, इसीलिए therefore twenty four twenty eight thirty six forty eight are not in proportion, तो ये प्रोपोर्शन में नहीं है। डी पार्ट देखिए नंबर्स दिए गए thirty two forty eight seventy two hundred ten. अब देखना है कि क्या ये प्रोपोर्शन में, तो सबसे पहले फर्स्ट और सेकंड नंबर का रेशो फाइंड करेंगे, फिर थर्ड और फोर्थ नंबर का रेशो फाइंड करेंगे। तो पहले इन दोनों नंबर्स का रेशो फाइंड करें, ratio of thirty two to forty eight, thirty two का फोर्टी एट से रेशो कितना आएगा, तो देखिए थर्टी टू ratio forty eight. अब इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? थर्टी टू अपॉन में फोर्टी एट आएगा। देखिए दोनों सिक्सटीन से डिवाइड हो रहे हैं, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट, तो क्या आया? टू अपॉन थ्री। अब इसे रेशो के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? Two upon three, sorry two ratio three. So ratio of thirty two to forty eight is equal to two ratio three. अब थर्ड और फोर्थ नंबर का रेशो फाइंड करेंगे, ratio of seventy to two hundred ten. देखिए seventy ratio two hundred ten, seventy का टू हंड्रेड टेन से रेशो फाइंड करना है ना, तो seventy ratio two hundred ten. अब इसे फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? सेवेंटी अपॉन में टू हंड्रेड टेन। देखिए वन ज़ीरो से वन ज़ीरो कैंसिल होगी। अब ये दोनों सेवन से डिवाइड हो रहे हैं, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो क्या आया? वन अपॉन थ्री। अब इसे रेशो की फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? One ratio three. So ratio of seventy to two hundred ten is equal to one ratio three. तो देखिए थर्टी टू और फोर्टी एट का रेशो आ रहा है टू रेशो थ्री और सेवेंटी और टू हंड्रेड टेन का रेशो आ रहा है वन रेशो थ्री। तो देखिए इन दोनों के रेशोज जो है इक्वल नहीं आ रहे हैं, तो ये नंबर्स जो है प्रोपोर्शन में नहीं है। तो देखिए because thirty two ratio forty eight is not equal to seventy ratio two hundred ten, क्योंकि थर्टी टू और फोर्टी एट का रेशो इक्वल नहीं है सेवेंटी और टू हंड्रेड टेन के रेशो के, therefore thirty two forty eight seventy two hundred ten are not in proportion, तो ये प्रोपोर्शन में नहीं है। ई पार्ट देखिए नंबर्स दिए गए हैं फोर सिक्स एट ट्वेल्व। अब देखते हैं क्या ये नंबर्स प्रोपोर्शन में है, तो सबसे पहले फर्स्ट और सेकंड नंबर का रेशो फाइंड करेंगे, फिर थर्ड और फोर्थ नंबर का रेशो फाइंड करेंगे। So ratio of four to six, four का सिक्स से रेशो कितना आएगा, तो देखिए फोर रेशो सिक्स। अब इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? फोर अपॉन सिक्स। अब देखिए दोनों टू से डिवाइड हो रहे हैं, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो क्या आया? टू अपॉन थ्री। अब इसे रेशो के फॉर्म में लिखिए तो कैसे लिखेंगे? Two ratio three. So ratio four to six is equal to two ratio three. अब थर्ड और फोर्थ नंबर का रेशो फाइंड करना है, ratio of eight to twelve. तो एट का ट्वेल्व से रेशो कितना आएगा, देखिए एट रेशो ट्वेल्व। अब इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? एट अपॉन में ट्वेल्व। देखिए ये दोनों फोर से डिवाइड हो रहे हैं, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो क्या आया? Two upon three. Two upon three को रेशो में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? Two ratio three. So ratio of eight to twelve is equal to two ratio three. तो देखिए फोर और सिक्स का रेशो भी टू रेशो थ्री आया और एट और ट्वेल्व का रेशो भी टू रेशो थ्री, तो दोनों के रेशोज इक्वल आ रहे हैं, तो ये नंबर्स जो है प्रोपोर्शन में है। तो because four ratio six is equal to eight ratio twelve, क्योंकि फोर और सिक्स का रेशो एट और ट्वेल्व के रेशो के इक्वल है, therefore four six eight twelve are in proportion, तो ये प्रोपोर्शन में है। एफ पार्ट देखिए नंबर्स दिए गए thirty three, forty four, seventy five और हंड्रेड। देखना है क्या है नंबर्स प्रोपोर्शन में है, तो सबसे पहले फर्स्ट और सेकंड नंबर का रेशो फाइंड करेंगे, फिर थर्ड और फोर्थ नंबर का रेशो फाइंड करेंगे। तो देखिए फर्स्ट और सेकंड नंबर कौन से हैं, थर्टी थ्री और फोर्टी फोर। तो ratio of thirty three to forty four, thirty three का फोर्टी फोर से रेशो कितना आएगा, तो देखिए thirty three ratio forty four.
अब इसे फ्रैक्शन की फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? Thirty three upon forty four. देखिए दोनों इलेवन से डिवाइड हो रहे हैं, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, क्या है? थ्री अपॉन फोर। अब इसे रेशो के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? Three ratio four. So ratio of thirty three to forty four is equal to three ratio four. अब थर्ड और फोर्थ नंबर का रेशो फाइंड करेंगे। Ratio of seventy five to hundred, seventy five का हंड्रेड से रेशो कितना आएगा? तो देखिए सेवेंटी फाइव रेशो हंड्रेड। अब इसे फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख लीजिए तो कैसे लिखेंगे? सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड। देखिए दोनों ट्वेंटी फाइव से डिवाइड हो रहे हैं, ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा सेवेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, तो क्या आया? थ्री अपॉन फोर। अब इसे रेशो के फॉर्म में लिख लीजिए तो three ratio four. So ratio of seventy five to hundred is equal to three ratio four. तो देखिए थर्टी थ्री और फोर्टी फोर का रेशो भी थ्री रेशो फोर आया और सेवेंटी फाइव और हंड्रेड का रेशो भी थ्री रेशो फोर, तो दोनों रेशोज जो हैं इक्वल आ रहे हैं, तो यानी ये प्रोपोर्शन में है। तो because thirty three ratio forty four is equal to seventy five ratio hundred, क्योंकि थर्टी थ्री और फोर्टी फोर का रेशो इक्वल है सेवेंटी फाइव और हंड्रेड के रेशो के, therefore thirty three forty four seventy five hundred are in proportion, इसीलिए thirty three forty four seventy five hundred ये प्रोपोर्शन में है। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like share and subscribe. Thank you.